अस्सलाम जी, मैं हूं आमना, बल्कि आपकी प्यारी जस्ट आमना। हाँ भाई, गर्मियां आ चुकी हैं, ऑयल तो फेस से ज़रूर निकलता होगा और पसीने का तो पूछो ही मत, क्या ही कहने। तो फिर क्यों ना हम कर ले मिलकर कोई ऐसी चीज़ तैयार घर पर ही जो कि मार्केट की प्रोडक्ट को भी टक्कर दे सके, जिससे हमारा ऑयल भी कंट्रोल रहे, पोर्स भी श्रिंक रहे गर्मी के सीजन में, कॉम्प्लेक्शन भी एक दो टोन फेयर दिखने लगे, पसीना भी हमें थोड़ा कम आने लगे इस रेमेडी को यूज करने के बाद, सनस्क्रीन का भी काम चल जाए इसी को यूज करने के बाद, तो फिर भला और क्या चाहिए। एक रेमेडी और इतनी सारी चीजों को टारगेट, तो फिर क्या जरूरत है बाहर से इतनी महंगी प्रोडक्ट लेने की। ये आइडिया भला मुझे कहाँ से आया? मेरी फुफ्फो की बेटी जिसकी स्किन के ऊपर से ऑयल की नदियां बहती रहती हैं, तो वो बोली मुझे मुझे कोई ऐसी रोज जेल चाहिए जो कि मैं मार्केट से बाय करके अपने फेस के ऊपर as a moisturiser, as a sunscreen लगा सकूँ, जिससे मेरी स्किन जो है वो हाइड्रेट भी दिखे, थोड़ी नरिश भी दिखे, स्पॉटलेस भी हो जाए और जो पिंपल्स वगैरह आते रहते हैं गर्मी के सीजन में उससे भी थोड़ी राहत मिल जाए। लेकिन जब हम लोगों ने मिलकर ऑनलाइन चेक किया तो किसी प्रोडक्ट की कीमत थी पंद्रह सौ, तो किसी की कीमत थी इक्कीस सौ। आप लोग भी गूगल करके खुद चेक कर लीजिए। अब आ जाते हैं हम लोग रेमेडी की तरफ। ये पचास रुपए में तैयार हो जाएगी। पूरी गर्मी का सीजन बहुत अच्छा गुजरेगा और आप लोगों को यूज करने के बाद जो इसके रिजल्ट्स मिलने हैं ना वो कमाल के होंगे, क्योंकि वो पिछले पूरे एक महीने से जब से मैं उम्रा करके वापस आई हूँ वो इसी को बनाकर यूज कर रही है, ट्राई कर रही है। और उसकी ईद पर स्किन जो ग्लो कर रही थी ना, और जो आगे चल के आप मेरी स्किन पर ग्लो देखने वाले हो ना या इसी फुटेज में देख रहे हो, वो आपके सामने है। ठीक है जी, तो चलिए बस फिर इसको बना लेते हैं, देर हो रही है। सबसे पहले हमें चाहिए एक अदद खाली बाउल। लेकिन यार मैं यहाँ पर ये बताना तो भूल गई हूँ कि ये आखिर है क्या चीज। ये है जी हमारी home made summer face glow gel, जो कि हमें बहुत गर्मी में सुकून और राहत देने वाली है और ठंडा इतना फील करवाती है ना कि यार दिल करता है बार बार बंदा इसकी एप्लीकेशन करता चला जाए। तो आ जाते हैं जी इसको बनाने के लिए। सबसे पहले हमें चाहिए जी सौंफ एक चम्मच, और उसके अंदर मैं डाल दूंगी पानी। मैं यहाँ पर सौंफ क्यों यूज कर रही हूँ, क्योंकि ओपन पोर्स का जिन लोगों को गर्मी के सीजन में इशू रहता है ना, सौंफ क्योंकि खुद एक कूलिंग एजेंट है, ये धूप में झुलसी हुई स्किन को कूल एंड काम करता है जिसपे टैनिंग वगैरह हो जाती है। और मजे की बात यह है कि ये इस जेल के अंदर टोनर का काम भी करेगा, टोनर लगाने की भी आपको जरूरत नहीं पड़ने वाली। और साथ के साथ पोर्स को भी टाइट करेगा, जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्ट में बताया था। तो अभी हम रख देंगे इसको पानी के अंदर डालकर पंद्रह मिनट के लिए साइड पर। हमारा जो दूसरा इंग्रेडिएंट है वो है जी गुलाब के फूल। ये हम लोगों ने फ्रेश पत्तियां यूज करनी है। आप लोगों को तीन से चार फूल जो है ना इस तरह के चाहिए होंगे। इनकी पत्तियां आप लोगों ने अलग कर लेनी है और एक बर्तन में ट्रांसफर कर लेंगे। ये गर्मी के सीजन में ना हमारी स्किन के लिए सबसे ज्यादा यूजफुल इंग्रेडिएंट है और सस्ता भी। ये इंग्रेडिएंट हमारी स्किन को हेल्दी करता चला जाता है और कॉम्प्लेक्शन को भी अच्छा करता है, साथ के साथ ये पिंकी सा ग्लो भी देता है। और इसके साथ जो खुशबू आने वाली है ना हमारी जेल के अंदर से, उसके बारे में तो मैं आपको बता ही नहीं सकती। साथ के साथ ये रोज वाटर तैयार हो जाएगा जो कि टोनर के लिए बेहतरीन काम करता है, क्योंकि गर्मी के सीजन में टोनर हर बंदा यूज कर रहा होता है और रोज वाटर अगर टोनर मिल जाए, फ्रिज में पड़ा हो, निकाल कर उसको ठंडा ठंडा अपने फेस के ऊपर जब हम लोग स्प्रे कर रहे होते हैं तो वाह यार क्या सुकून मिलता है। ये तो आप लोग एग्री करेंगे, कमेंट सेक्शन में आके लाजमी बताइएगा। अब जी हमें चाहिए एक खाली पैन और उसके अंदर आधा कप पानी ऐड कर लें। फिर इस पानी में फूलों की पत्तियां डाल दें।
इसे अब हम चूल्हे पर रखेंगे और थोड़ा सा बॉयल कर लेंगे ताकि हमें जो पानी हासिल हो वो हर तरह के जरासीम से पाक हो जाए, यानी कि डिस्टिल वाटर हो। तो अभी हम इसको अच्छे तरीके से पका लेंगे और उसके बाद जब फूलों का कलर चेंज होकर पानी के अंदर आ जाएगा तो अपना बर्नर जो है वो बंद कर देंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। यहाँ पर मैं आप लोगों को उठाकर दिखा रही हूँ, कैमरा सही एंगल से नहीं लगा हुआ। फूलों का जो कलर है वो पानी के अंदर आ चुका हुआ है। अब जी हम लोगों ने जो पंद्रह मिनट्स के लिए सौंफ भिगो कर रखे थे वो भी उठाकर गुलाबों वाले पानी के अंदर मिक्स कर लेंगे और फिर इन चीजों को ढांप कर मजीद दस मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि इन तमाम चीजों की गुडनेस हमारे पानी के अंदर आ जाए, क्योंकि हम पानी ही यूज करने वाले हैं, ना ही तो हम लोगों ने सौंफ यूज करने हैं और ना ही फूलों की पत्तियां। दस मिनट यहाँ पर हो चुके हैं, ढक्कन हटा दें और एक अदद साफ सुथरा खाली बाउल लेंगे और उसके ऊपर स्टेनर की हेल्प से पानी छान लेंगे। पानी को छान लेने के बाद हमारा जो थर्ड इंग्रेडिएंट है वो है जी कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल अब क्या काम कर सकता है, गर्मी के सीजन में हमारी स्किन तो चिपचिपी हो जाएगी, ऑलरेडी ऑयल निकल रहा है, पसीना इतना ज्यादा आ रहा है और आपकी गर्मी में पिंपल्स तो ऐसे आते हैं ना कि पूछो ही मत। तो हम ऑयल क्यों यूज करें, ऑयल क्या काम करेगा, ये बहुत लाइट वेट है, इसके साथ साथ ये गर्मी के सीजन में आपको सनस्क्रीन के लिए हेल्प करने वाला है। आपको सनस्क्रीन एक्स्ट्रा प्रोडक्ट उठाकर नहीं लगानी पड़ेगी। कोकोनट ऑयल का सिर्फ आधा चम्मच हम लोगों ने यूज करना है इस जेल को तैयार करने के लिए। आपको अगर ये कोकोनट ऑयल ना मिले तो आप बादाम का तेल भी यूज कर सकते हैं, लेकिन जो मोस्ट पावरफुल इंग्रेडिएंट है इस जेल की तैयारी में वो कोकोनट ऑयल ही है, ठीक है। और हमारा जो फोर्थ इंग्रेडिएंट है वो है जी एलोवेरा जेल बाजारी। तीन चम्मच यूज कर रही हूँ मैं यहाँ पर। अगर आपको मजीद जरूरत महसूस हो तो और भी ऐड किया जा सकता है, नो इशू। अब ये हम इन्हें मिक्स करना स्टार्ट करते हैं। मिक्स करने के बाद ये हमारा खूबसूरत सा जेल इस तरह की कंसिस्टेंसी में आ चुका है, लाइक कोई मार्केट वाला प्रोडक्ट हो हमारे पास। बिल्कुल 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 जिन लोगों ने मार्केट के जेल यूज़ किए हुए हैं गर्मी के सीज़न में तो उनको बहुत अच्छे तरीके से पता होगा कि जेल की कंसिस्टेंसी कैसी होती है, वो कैसे वर्क करता है, कैसे हमारी स्किन को मॉइस्चराइज रखता है, काम रखता है, कूल करता है हमारी स्किन को। इसके साथ साथ हम इसे फेस के साथ साथ अपनी पूरी बॉडी पर भी यूज़ कर सकते हैं। हमारी बॉडी के लिए भी ये बहुत नरिशिंग है, बहुत कूलिंग इफेक्ट देगा और हमारी बॉडी के ऊपर जितना भी सन बर्न वगैरह हो चुका है, खासकर स्पेशली हाथों पैरों पर या गर्दन पीछे से ब्लैक हो चुकी है, तो हम अपनी इसे बॉडी पर भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत बेहतरीन रिजल्ट्स देगा आपको इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, जिन लोगों ने मार्केट वाली रोज़ जेल यूज़ की होगी ना, उनको पता होगा कि इसका कलर बिल्कुल गुलाबों जैसा होता है। तो वो क्या करते हैं कि कोई टिंट जो कि रेड कलर में होता है वो ऐड कर देते हैं, फ्रेगरेंस भी ऐड की होती है आर्टिफिशियल, और साथ के साथ प्रिजर्व करने के लिए वो कलर वगैरह भी ऐड कर देते हैं। तो हम लोग भी यहाँ पर कलर ऐड कर सकते हैं। फूड कलर आप लोगों ने ले लेना है, जो कि हम लोग जर्दा चावलों में यूज़ करते हैं या अपने खानों में यूज़ करते हैं। तो वो खानों में अगर हमारे लिए हार्मफुल नहीं रह सकता तो एक कतरा हमारी इस जेल में हमारे फेस या बॉडी के लिए हार्मफुल नहीं होगा, ठीक है। तो आपने बिना डरे एक कतरा, सिर्फ एक कतरा रेड कलर का लेकर फूड कलर इसके अंदर टिपका देना है और फिर इसको दोबारा से मिक्स कर लेना है। लें जी, हमारी बिल्कुल ब्रांडेड क्रीम तैयार है सेल करने के लिए। बहुत सारी बहनें ऐसी भी हैं जो कि मेरी बनाई हुई चीज़ों को, मेरी बनाई हुई रेमेडीज़ को या रेसिपीज़ को ट्राई करती हैं, रिजल्ट्स उनको बेपनाह अच्छे मिलते हैं, तो फिर वो अपना ब्रांड निकाल लेती हैं, छोटे पैमाने पर अपनी चीज़ें घर पर तैयार करती हैं और सेल आउट करना शुरू कर देती हैं। और वो कहती हैं कि फीडबैक आपकी कमाल की हमें मिलती है।
तो आप लोग भी इसे बनाकर सेल करना चाहो तो भाई की जा सकती है, गर्मियों में बड़ा अच्छा कारोबार चल जाएगा आपका। अब जी हम लोग एक साफ़ सुथरा धुला हुआ कंटेनर लेंगे जिसके अंदर पानी वगैरह नहीं होना चाहिए और इस जेल को, इस खूबसूरत सी जेल को उसके अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसकी शेल्फ लाइफ है जी पंद्रह दिन तक, वो भी फ्रिज के अंदर। बाहर भी पड़ी रहेगी ये जेल तो ख़राब नहीं होगी, लेकिन फिर भी हम लोग अपनी सिक्योरिटी के लिए या अपने तहफ़्फ़ुज़ात के लिए इसको फ्रिज में रख लेंगे ताकि हमारे जो पचास साठ रुपये इसके ऊपर लगे हैं ना वो भी वेस्ट ना जाएँ। ये खूबसूरत सी जेल जो कि आपको मार्केट की जेल जैसी लग रही है, ये देखने में जितनी खूबसूरत है इफ़ेक्टिव भी उतनी ही है। सो यकीन जानें इसको ज़रूर ट्राई करें, अपनी फीडबैक मेरे साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। इसको अप्लाई कैसे करना है ज़रा वो देख लीजिए। अपने धुले हुए साफ फेस के ऊपर जहाँ पर मेकअप वगैरह ना हो, हम लोगों ने बिल्कुल थोड़ी सी अमाउंट में लेकर जो रेमेडी है वो अपने फेस के ऊपर हल्के हाथ के साथ अप्लाई कर लेनी है। फिर दो से तीन मिनट तक हम उसे मसाज कर सकते हैं ताकि वो हमारी स्किन के अंदर आराम से बैठ जाए। और जो आप फील करेंगे ना, वो आपने आकर जो एहसास आपको होगा अप्लाई करने के बाद, वो आपने कमेंट्स में आकर मुझे लाजमी बताना है, क्योंकि मैं आपको खुद ये रेमेडी देखकर आपको फील नहीं आ सकता। जब आप इसे खुद ट्राई करोगे ना तभी आपको पता चलेगा, ठीक है। आपने इसको दिन में दो दफ़ा यूज़ करना है, सुबह भी यूज़ की जा सकती है, रात को भी यूज़ किया जा सकता है और इसको डे क्रीम भी बोला जा सकता है, इसको एज अ मॉइस्चराइजर भी यूज़ किया जा सकता है, इसको एज अ टोनर यूज़ किया जा सकता है, एज अ सनस्क्रीन यूज़ किया जा सकता है। सो इसकी जितनी भी तारीफें कर लें उतनी ही कम है। सभी लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। सेवन डेज मैं आप लोगों को चैलेंज देती हूँ कि सात दिन तक आप लोगों ने इसे यूज़ करना है, दिन में दो दफ़ा, तो टोटल बन जाएगा चौदह दिन तक। चौदह दिन की एप्लीकेशन के बाद इस जेल का जो इफ़ेक्ट या जो रिजल्ट्स आपके फेस पर आएंगे ना, वो आप लोगों ने नोट कर लेने हैं। नोट करने के बाद कमेंट्स में आकर लाजमी अपनी बहन को बताना है। वीडियो अगर पसंद आ रही हो तो उसको लाइक कर देना। इस तरह का कोई और प्रोडक्ट आप मार्केट में देखते हो और सोचते हो कि आप ही मेमूना से कहते हैं शायद वो इस तरह का कोई प्रोडक्ट बना सकें, तो अपनी राय जो है वो कमेंट्स में आकर बताइएगा। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि इस तरह की टक्कर के प्रोडक्ट्स घर पर ही हम लोग बनाना शुरू कर दें ताकि आपको भी फ़ायदा हो और मुझे भी मोटिवेशन मिले। और अपनी दुआ में अपनी अपनी बहन को याद रखना है। मिलते हैं इस तरह की और भी बहुत सारी यूनिक, इंटरेस्टिंग और मज़ेदार सी वीडियोस में। अपनी बहन को दीजिए इजाज़त। और हाँ यार, जाते जाते मुझे याद आया कि मैंने अपना फेस वॉश किया था अगले दिन उठकर, और जो मेरे फेस पर ग्लो आया है ना, वो तो मैं आप लोगों को दिखाना ही भूल गई। यहाँ पर देख लें, पिंक पिंक सा ग्लो आया है। यहाँ पर मैंने अपना फेस वॉश किया है और पिंक सा ग्लो और बड़ा सेटल सा मेरा फेस लग रहा है और बहुत मज़े का अच्छा अच्छा दिख रहा है, अच्छा फील हो रहा है अंदर से। जब हम इस तरह की ऑर्गेनिक चीज़ें घर पर बनाकर ट्राई करते हैं, यूज़ करते हैं और उसके रिजल्ट हमें मिल जाते हैं, तो यार जो कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है ना, वो मैं आपको बता ही नहीं सकती। बस आप लोगों ने प्यार से इस रेमेडी को यूज़ करना है और प्यार से ये आपको बड़ा मज़ेदार सा रिजल्ट दे देगी। ठीक है जी, अब मैं चलती हूँ, बहुत देर होगी।